बहुत लोग करते हैं ये गलतियाँ। जब Herbalife के प्रोडक्ट लेते हैं दोस्तों बहुत सारे लोग, तो ये कुछ गलतियाँ हैं जो मैंने देखा है। बहुत सारे लोग मुझे फ़ोन करते हैं, कमेंट में बताते हैं और फिर वो बोलते हैं कि सर हमारा Weight loss नहीं हो रहा। दोस्तों 90 परसेंट लोगों का Weight loss हो जाता है, लेकिन 5-10 परसेंट लोगों का नहीं होता है। जब मैं उनसे डाइट प्लान पूछता हूँ कि आप क्या-क्या फॉलो कर रहे हैं, तो उनका कुछ अलग ही रहता है डाइट प्लान। तो दोस्तों वो मैं बता रहा हूँ और इसमें क्या-क्या गलतियाँ, उसमें क्या-क्या सुधार सकते हैं वो आज मैं बताता हूँ। नंबर वन दोस्तों वो क्या करते हैं, पूरा पूरा अपने Herbalife प्रोडक्ट बेस पे हो जाता है। मतलब उस पर ही वो अपने आप को मतलब ये देख लेते हैं कि मैं Herbalife ले रहा हूँ तो हमें कुछ भी चेंजेस नहीं करना, बस प्रोडक्ट पे हमारा Weight loss हो जाएगा। दोस्तों मैं बता दूं कि ये चीज़ आपकी सही नहीं है, क्योंकि दोस्तों Herbalife एक तरीके का न्यूट्रिशन है और न्यूट्रिशन दोस्तों आपका पेट भर सकता है, आपको मतलब कम कैलोरीज से आपका पेट भरा रहेगा, लेकिन दोस्तों प्रॉपर Weight loss करने के लिए डाइट प्लान आपको फॉलो करना पड़ता है। तो आप पूरा डाइट प्लान फॉलो करें, वो डाइट प्लान फॉलो नहीं करते, सिर्फ प्रोडक्ट मंगा लेते हैं और बिना कोच की देखरेख में, बिना किसी की गाइडेंस में वो क्या करते हैं, सिर्फ प्रोडक्ट ले लेते हैं। जैसे मान लीजिए बताया गया है कि तीन चम्मच ये लेना है और डेढ़ चम्मच ये लेना है आपको, फार्मूला वन शेक आपके तीन चम्मच और डेढ़ चम्मच प्रोटीन पाउडर, तो वो सिर्फ वही मतलब ले लेते हैं, ना तो एक्सरसाइज करते हैं, ना कोई मतलब अलग से डाइट प्लान उनका कोई फॉलो करते हैं, और वही मतलब चीनी की चीज़ें, शुगर की चीज़ें, मिठाइयाँ फुल खाते रहते हैं। और दोस्तों यहाँ तक कि मतलब लंच में भी कोई चेंजेस नहीं, वही रोटी सब्जी खा रहे हैं फुल पेट, वही करते हैं। डिनर में भी दोस्तों वो क्या करते हैं, पूरा खाना खाया अपना जो सा भी है और मतलब आराम से सो जाते हैं, कोई नहीं है, बस प्रोडक्ट लेते रहते हैं। फिर वो बोलते हैं कि इस प्रोडक्ट से Weight loss नहीं हो रहा। तो दोस्तों मैं बता दूं आपको कि जब भी आप Herbalife के प्रोडक्ट्स लेते हैं तो पूरा शुरू से मतलब सुबह से लेकर रात तक का डाइट प्लान होता है, उसको फॉलो करना पड़ता है, उसके अकॉर्डिंग आपको डाइट चेंजेस करने पड़ते हैं। अब वो चेंजेस इस प्रकार से होते हैं दोस्तों कि अफ्रेश जो आपको दिन में तीन बार लेनी होती है दोस्तों। दोस्तों आपको क्या करना होता है, सुबह जैसे ही आप सोकर उठें, आप दो गिलास गुनगुना पानी पिए, उसके बाद दोस्तों पंद्रह मिनट बाद आपको एफ्रेश लेनी होती है। एफ्रेश एक गिलास आपके गर्म पानी के अंदर दो चम्मच डालें, फिर पिए। ऐसे ही आपको लंच के एक घंटे बाद एफ्रेश लेनी होती है। और दोस्तों ऐसे ही आपको शाम के समय या दोपहर के समय जब आप चाय पीते हैं तो उस टाइम आपको ये लेना होता है, वही दो चम्मच डाल के। साथ ही दोस्तों आपको जब Weight loss करें तो चाय, चाय जो आप पीते हैं वो नहीं पीना होता है दोस्तों। चाय से क्या कैलोरीज बहुत ज़्यादा जाती है शरीर के अंदर और वेट बढ़ता है, और ये चीज़ का भी वो ध्यान नहीं रखते। और दोस्तों साथ ही आपको क्या करना होता है, जब लंच लें आप तो आपको लंच लेते ही सोना नहीं होता, या फिर डिनर ले रहे हैं तो डिनर के बाद तुरंत नहीं सोना होता, कुछ टाइम आपको मतलब घंटे दो घंटे बाद आप सो सकते हैं। आप तुरंत सोएंगे तो दोस्तों आपका जो खाया पिया है वो अच्छे से डाइजेस्ट नहीं होगा और वो फैट के रूप में जमा होगा। तो ये गलती आप बिल्कुल ना करें।
थर्ड दोस्तों, आपको क्या करना है, यदि आपका वेट बहुत ज़्यादा है तो आपको एक टाइम ही मतलब आपको शेक नहीं लेना, उसको दो टाइम पे करिए, रात को भी शेक लेना है और सुबह भी। तो वो क्या एक टाइम ले लेते हो बिल्कुल फॉलो नहीं करते, तो आपको क्या करना है, रात के समय भी शेक लेना है। शेक की क्वांटिटी इस प्रकार से रहेगी, यदि दो टाइम ले रहे हैं तो आपको दो चम्मच आपको चाहिए फॉर्मूला वन शेक का। और दोस्तों साथ ही दोस्तों मैं बता दूं, यदि आप शेक मेट यूज़ करते हैं तो आपको शेक मेट में ऐसे लेना होता है कि दो चम्मच आपको फॉर्मूला वन शेक का, एक चम्मच आपको प्रोटीन पाउडर का और एक चम्मच ही आपको शेक मेट का। इस प्रकार से आप सुबह और रात को फॉलो कर सकते हैं। और दोस्तों आप इस तरीके से फॉलो करेंगे तो आप देखेंगे दोस्तों कि आपका वेट लॉस अच्छी तरीके से होगा। और दोस्तों हो सके तो थोड़ी एक्सरसाइज करने का प्रयास करें। साथ ही दोस्तों आपको बहुत सारे लोग क्या सैलेड भी नहीं लेते, वो बोलते हैं कि सैलेड सर ले नहीं रहे हम। तो खाना आप जब भी लंच करें, लंच से आधे घंटे पहले सैलेड लें भरकर। दोस्तों इसमें फाइबर होता है जो आपके वेट लॉस को भी करेगा, आपके पेट को भरकर रखेगा और दोस्तों आपके डाइजेशन सिस्टम को भी अच्छा करता है और आपका मतलब पेट भी अच्छे से साफ कर देता है। तो आपको लंच के आधे घंटे पहले सैलेड लेना होता है और रात को भी डिनर से आप जब डिनर करें उसके आधे घंटे पहले सैलेड लें। आप चाहें तो उसको ओवर टाइम भी ले सकते हैं, लेकिन दोस्तों इस टाइम आप लें जिससे क्या पेट भर जाए और आप ज़्यादा रोटी या फिर जो चीज़ें खा रहे हैं वो नहीं खाएं। सेकंड दोस्तों आपको सुबह मॉर्निंग में ब्रेकफास्ट के बाद थोड़ा मतलब फ्रूट्स भी लेने चाहिए या ब्रेकफास्ट से पहले भी फ्रू, फ्रूट ले सकते हैं। बहुत सारे लोग फ्रूट्स भी नहीं लेते दोस्तों। फ्रूट्स क्या आपके शरीर में कमजोरी भी नहीं आने देगा, आपका मतलब विटामिन्स भी मिलेगी इससे और आपका अच्छे से पेट भी भर जाएगा। तो आप फ्रूट्स भी ज़रूर लीजिए दोस्तों। और आपके अप फ्रेश तीन टाइम लेनी है। शेक आपको यदि आपका वेट ज़्यादा नहीं है, पाँच से सात के जी कम करना है तो आप शेक एक टाइम ले सकते हैं मॉर्निंग में। लेकिन दोस्तों मॉर्निंग में सिर्फ इसके भरोसे ही नहीं रहे, आप फ्रूट्स भी लें और सैलेड भी लें, वो ज़्यादा क्वांटिटी में लें। उससे क्या है दोस्तों आपका पेट भरा रहे और आप ज़्यादा चीज़ें नहीं खाएं और थोड़ी बहुत एक्सरसाइज भी करेंगे तो भी एक टाइम से आपका फ़ायदा हो जाएगा। यदि आपका वेट ज़्यादा है तो दो टाइम लीजिए, जिस हिसाब से मैंने शेक बताया आपके सुबह का वैसे ही आप रात को लीजिए। और दोस्तों आठ बजे से पहले आप ये चीज़ें ले लें तो ज़्यादा अच्छा रहता है। फिर क्या है दोस्तों रात को आपका मेटाबॉलिज्म स्लो हो जाता है और वो खाया पिया वो अच्छे से पचता नहीं है, क्योंकि हम कुछ काम भी नहीं करते तो उससे कैलोरीज बर्न नहीं हो रही और हमारा फैट बढ़ रहा है। तो दोस्तों ये आपको मतलब ये चीज़ों का ध्यान रखना और ये चीज़ चेंजेस करने। साथ ही दोस्तों आपको पूरे दिन भर में पानी की मात्रा अच्छी रखनी है। पानी अच्छा क्वांटिटी में पियेंगे तो दोस्तों ये अच्छे से डाइजेस्ट हो जाती है ये चीज़ें और आपका मतलब इससे एनर्जेटिक भी रहते हैं। और दोस्तों आपका वेट लॉस करने में भी पानी बहुत अहम रोल रखता है, क्योंकि दोस्तों इससे क्या आपका पेट भी अच्छे से साफ होगा, अच्छे से खाया पिया डाइजेस्ट भी हो जाएगा। तो इसका चीज़ का भी ध्यान रखें।
और दोस्तों हो सके तो आप सुबह थोड़ा जल्दी उठने की कोशिश करें। जब हम लेट उठते हैं दोस्तों तो भी हमारा वेट बढ़ने के चांसेस रहते हैं। तो आप सुबह अच्छे टाइम पर उठिए और टाइम पर सोइए तो ज़्यादा अच्छा है। और दोस्तों सुबह आप अच्छी क्वांटिटी में खा सकते हैं, लेकिन रात को आप जो चीज़ खाते हैं वो लाइट खाएं, जैसे दलिया हो गया, ये चीज़ें खाएं, या फिर आप शेक ले रहे हैं तो शेक को लीजिए, लेकिन रात को हैवी खाना कभी नहीं खाएं दोस्तों, वो फैट के रूप में जमा होता है, क्योंकि हमारा मेटाबॉलिज्म स्लो होता है तो वो आपके फैट में जमा हो जाता है और हम कुछ एक्सरसाइज भी नहीं करते रात को, बस सोने का ही काम रहता है, तो फिर वो भी चीज़ होती है। इसके अलावा दोस्तों हो सके तो आप जिम जाके एक्सरसाइज कर लीजिए, या फिर घर पर ही डांसिंग, रनिंग या वॉक कर सकते हैं, या फिर घर की मैंने एक्सरसाइज बता की है, प्लेलिस्ट में जाकर आप देख सकते हैं। साथ ही दोस्तों प्लेलिस्ट में मैंने बहुत सारे डाइट प्लान बता सकते रखे हैं, उसको आप फॉलो कर सकते हैं। यदि ये चीज़ें करते हैं तो दोस्तों आपका वेट लॉस फास्ट तरीके से होगा और आपको अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। तो इन चीज़ों का आप बिल्कुल ध्यान रखें दोस्तों। और यदि आपको कुछ भी पूछना हो तो मुझे कमेंट कर दीजिए। यदि प्रोडक्ट के रिगार्डिंग आपको कोई भी जानकारी चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर है, वहाँ से मुझसे मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों वीडियो हेल्पफुल लगा तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाएं, क्योंकि दोस्तों वेट लॉस से रिगार्डिंग मैं इस चैनल पर डेली वीडियोस बनाता रहता हूं और आपके डाउट क्लियर करता रहता हूं और बहुत सारे लोगों को इसके रिजल्ट भी मिलते हैं। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।